आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि एक converging lens है जिसका focal length 20 सेंटीमीटर है। वो 8 सेंटीमीटर एक diverging lens से सेपरेटेड है जिसका focal length 30 सेंटीमीटर है। एक parallel beam of light converging lens पे फॉल करता है और diverging lens से पास होके diverging lens से पास होके वो पॉइंट पी पे फोकस करता है। तो हमें लोकेशन ऑफ पॉइंट पी पता लगाना है और ये हमें फिर से करना है अगर पैरेलल बीम ऑफ लाइट पहले diverging lens पे फॉल होता है। तो हमें पता है कि पहले converging lens के लिए converging lens का जो focal length है हमारा वो दिया गया हमें कितना, प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर, क्योंकि converging lens है, ठीक। और u जो है हमारा माइनस इन्फिनिटी है, तो हमें पता है कि इन्फिनिटी पे जो रेज आती है वो फोकल पे, फोकस, फोकस पे हमारी कन्वर्ज करती है, तो v जो है हमारा 20 सेंटीमीटर आएगा। अब 8 सेंटीमीटर उनके बीच में डिस्टेंस है, कितने, diverging lens और converging lens के बीच में, यानी कि ये हो गया हमारा converging lens और यहाँ से 20 सेंटीमीटर पे हमारा इमेज बनेगा, लेकिन उससे 8 सेंटीमीटर पे हमारा diverging lens है, ये हो गया 8 सेंटीमीटर, यानी diverging lens के लिए जो v हो जाएगा वो 20 माइनस एट यानी कि 12 सेंटीमीटर हो जाएगा, सॉरी u प्लस 12 सेंटीमीटर। और जो focal length हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा diverging lens है तो माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अब हमें पूछा है कि फाइनल इमेज कहाँ बनेगा, तो हम यहाँ पे लेंस फॉर्मूला लगा देंगे one by V minus one by U is equal to one by F. तो ये आ गया हमारा one by V is equal to one by F plus one by U. तो यहाँ से हम एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा sixty minus five, sorry minus two plus five. तो v की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी बाई थ्री यानी कि ट्वेंटी सेंटीमीटर, यानी कि जो फाइनल इमेज होगा वो इससे ट्वेंटी सेंटीमीटर पे बनेगा। तो ये हो गया हमारा पहले केस का आंसर। अब दूसरे केस में दिया गया है कि अगर हमारी जो बीम है वो diverging lens पे पहले गिरती है, तो हमें पता है कि diverging lens के लिए जो focal length है वो हमारा माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर है और पैरेलल रेज आ रही हैं, तो जो v की वैल्यू होगी वो हमारी माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर होगी। तो इस केस में भी हम डायग्राम बना लेते हैं। तो ये हो गया हमारा diverging lens और 8 सेंटीमीटर पे एक converging lens रखा है, तो रेज जो है वो कुछ इस तरह आएंगी और इस तरह से डाइवर्ज होंगी, तो यहाँ पे हमारा 20 सेंटीमीटर पे जो है इमेज बनेगा 20, और उनके बीच में सेपरेशन जो है 8, यानी कि convex lens के लिए जो u की वैल्यू हो गई वो हो गई minus twenty eight centimetre. Focal length हमें पता है convex lens का कितना है, वो है हमारा 20 सेंटीमीटर।
Focal length plus 20 centimetre. तो यहाँ से हम v की वैल्यू निकाल लेंगे। V की वैल्यू आ जाएगी मिरर फॉर्मूला से, सॉरी लेंस फॉर्मूला से, one by v minus one by u is equal to one by f. यहाँ पे u और f की वैल्यू पुट करेंगे तो v की वैल्यू आ जाएगी 4.2 सेंटीमीटर फ्रॉम convex lens. ये हमारा आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।